ओल्ली हिशार जिले के अंदर महाराज अगर सैंजी के नाम पर बनी हुई है जब भी कोई नेता दसपीज देता है तो वो कहता है मैं हिशार जिले के अंदर महाराज अगर सैंजी की धर्म नगरी के अंदर आया हूँ तो महाराज अगर सैंजी की नगरी के नाम पर फुकारा पी जागता है तो इसलिए सकार को उसकी तरफ से धियान देने की जरूरते यह मिले बी है मिलने के लावा सारे मंत्री दाम में आते हैं एक को ना आते हु नहीं पर एक नहीं कि इंदर सकार से अगरवा के विकास के लिए जो जना हमने त्यार करके दी है उसके उपर बार्थी जारी है के इंदर सकार से भी हरियार सकार को जीन्द की पावन धर्ती के उपर बैस संकलब रेली होने जा रही है जिसकी पूरी इक्तियारिय कम्प्रीट कर चुके हैं रेली इत्यासिक होगी और वैस समाज में बड़ा भारी उस्ता है और वैस समाज अपना हिद को जानता है यहां तक कि लगाता बैस समाज जो है राजनितिक में पिछरता जा रहा है सभी राजनितिक पालतियां बैस समाज से चंदा लेने के लिए यूज करती है जब कुछ राजनित में इस्सेदाई देने की बात आती है तो बैस समाज को इंगोर किया जाता है यह बड़ी बहारी दिक्कत है और जहां तक की अगरवा अगरवा जो है माराज अगर सेंजी की धरम नगरी है और अगरवा के साथ अगरवा दाम के साथ देश के ही नहीं पुरे विस्व के बैस समाज की आस्ता जूड़ी हुई है और मेरी केंदर सकार से मांग है अगरवा में अनेको बार केंदर के मंत्री आए रेल मंत्री आए अमी साजी भी आए और अनेको मुखे मंत्री बहुत सीनियर नेटर सब आए और पिछली बार भी उन्होंने अगरवा को रेल्बे लैंड है जोडने की गोसना की टिल्दा जो मारादा कर संजी का जो महल एक सो अपत्थीस एकड़ में त्ल्ये बना जो महल थर्ड त्ल्ये के ख्रूप में बदल चुका है उसकी खुदाई की गोशना की जबकि बजट सैसर में इसार अगरवा सर्षा तिरानमे किलो मीटर रेलवे रैन की मंजूरी मिल चुकी है लगबग बजट के इंदर पास हो चुका है लोक सबाइन पास हो चुका है बड़ा अभी तक अगरवा को रेलवे लैंड से नहीं जोडा गया वह रहन से जोड़ा जाए महराजागर सैन जी का जो महल है 125 करमान था जो टिल्ले के रूप में बदल चुका उसकी खुदाई का काम तुरुन परवाब से सुरू किया जाए ताकि खुदाई में जो सामगरी निकले अगरवा धाम के अंदर महराजागर सैन जी के नाम पर विसाल म्यू जुम में रख सके ताकि आने वाड़ी युवा पिड़ी महराजागर सैन की जीवनी से प्रेर ना ले और जादा जादा राख्ट वजनता की सेवा कर सके ये ज़रूरी बात और मैंन बात क्या है में महराजागर सैन जी त्याक की मुर्थी थे महान पूर्ष थे पुरा भिस सेंजी की जंती मैं देश नहीं मैं भी सब की बात बोल रहा हूं बड़ी धूम्दें हमसे बना जाती है यानि कि ऐसे पहला देश के राजा होए जिनकी जंती लगातार चछे मिन्ने तक बनाई जाती है ऐसे माहनपुर्ष की जीवनी के इंदर सकार को सीवी सी बोड के इंदर साथ मी करास के इंदर पठे करम में लागू करनी चाहिए ता कि देश के जो हमारे युवा बच्चे हैं उसकी जीवनी से प्रेजना लेकर आगे भड़े पता लगे बाई किस प्रकार मारा जगर सेंजी ने त्याक करके जब उसके राज्ये में काल पड़ा पूरा अन और धन के सारे बंडार खोल दिये और यहां तक की गरीबों को उच्चा उठाने के लिए हर प्रकार की साहिता देने का काम किया देश के अंदर पहले एक हैसा राजापाद होगा जिन्होंने गरीब और अमीर की खाई को खतम करने का काम किया ऐसे महान पूर्शिक्वी जिमरी पढ़ने के बाद युवा परे है अगरवा जो धरम नगरी है कि शकार उसको महान नगर बनाए कि प्रोड़ों अर्वों रुपे समाज लगा रहा है तीसे कड में अगरवा धाम दोस्तों सब्सक्राइब के अंदर मेडिकल काली वहां नेकों संस्ताइं गहुंसाला और हमने मंदिर अनेकों बनाए होई है क्रोड़ों रुपे लगाते हैं डेली पांच साथ हजार आदमी अगरवाद हमें दर्सन के लिए आते हैं तीन हजार डेली मरीज मेडिकल कालीजियून की ओपीडी तीन हजार की है ना रेल की सुवदा ना बससड़ी की सुवदा बसाओ कैसे काम चलेगा तो सकार को बनाए रियाशि ओर सोपिंग सेंट्र काटे और मैं दावब के साथ कहता हूँ पुरफ देश का ब्यस समाद चाचता हैं तो सुमそれでは सब्सक्राइब जारों जो महां लगवा के देंगे जब हजारों दोग महां लगेंगे सकार के खजाने में लपलब दन भरेगा जमीन जो देवेंगे जमीन के पैसे मिलेंगे इंडिस्ट्री जब कोई लगाएगा उसके नोसी के रिश्टेशन के सारे पैसे वो मिलेंगे जब फैक्टेयां चाल लोगी लाखों लोगों रोजगार मिलेगा और सकार को पहले से ज्यादा इंकम टेक्स है जी एस्टी है बेटकर है मार्किट पीस है इतना धन सकार के पास आएगा सकार के खजाने में धन बरेगा लाखों बेरोजगार रोजगार मिलेगा और लोग उस धरम नगरी में काम करके और ल जरूरी बात है ताकि लोग दूर दूर से जाते हैं पता लगे क्या चीज है क्या बात है जो द्रहम नगरी है तेखिए आप एरपोर्ट मापे मरा जाकर से नाम पर तीसे कर्म धाम अने को गोव साला ओली हिषार जिले के अंदर महाराजागर सेंजी के नाम पर बनी हुई है जब भी कोई नेता जब सपीज देता है तो वो कहता है मैं हिषार जिले के अंदर महाराजागर सेंजी की धर्म नगरी के अंदर आया हूं महाराजागर सेंजी की नगरी के नाम पर पुकरा जाता है तो इसलिए सकार को उसकी तरफ वसेश दियान देने की जरूरत है यह मेरी सकार से माँगए देखिए कदम तो क्या है कि इंदर सकार से लगातार हमारी बाती जारी है मिले भी है और मिलने के लावा सारे मंत्री दाम में आते हैं एक तो ना आते हो नहीं और एक नहीं एक मारा सिस्टम चलने चल रहा है के इंदर सकार से अगर वागए विकास के लिए योजना हमने तियार करके दी है उसके उपर बाती जारी है के इंदर सकार से भी है यहां सकार वो देखते हैं भी कब तक वो से चड़े मैं तो उम्मीद करता हूं जल्दी चड़ेगी अगर वो योजना से चर्थी है मैं दावे खत लूं कि कितना पैसा में लगाना पड़े एक क्रोड़ों और रुबर रुपे हमने समाज की तरफ से लगवाना पड़े तो क्या करूं मैं फचलती नियुक्त कैसे लिए उस बंदे ने बेर इवी की जर्थ की बात कर रहा हूं कोई लब में पांस साल की नहीं में दो मिन्ने तीन मिन्ने पुरानी देश स्वेकर जमीन लेगा बैठा गला उसका बहुत बड़ा सिस्टम था मंबे की अपाल्टी है अर होपीटल मनाऊंगा और जमीन 2,000 एकड़ कठे करने की जोजना थी वागर वह बीच मुरू किया जब तब तक फैसल्टी नहीं मिलेगी तो कैसे कैसा इसको काम चलेगा कैसे को ना दोग लगाएगा बता मुझे अधुक्त जबी लेगे ना फैसल्टी तो यह ज़िए है हम चाहते हमको और चूट नहीं चाहते हम नहीं चाहते हम आप तुम फैसल्टी दो सुबदा देओ तुबदा देओगे तो हमारा समाज आगके आएगा और एक बात और कहता हूँ सबसे ज़्यादा देश की विकास और तरक्की में सबसे ज़्यादा योगदान किसी का है और वैस समाज का है देश की अजादी के अंदर भी हमारे समाज के जो बड़े बड़े सिगर नेता थे लाला लाज पत्राई जैसे पाप्पु मात्मा गांदी जैसे हुकम चंजाएं जैसे जान की कुमार्णी देकर देश को अजादी में अपना बुरा योगदान दिया आज भी सकारी खजान जगत के अंदर भारत देश का नाम पुरे भी सबस्ट काना काम भी हमारे समाज ने की हैं हम राजी ती जबी तो पिछड़े हैं क्यों पिछड़े हैं कि हमारा समाज जो है पर पार बेदोग की तरफ जास तरगया राजडी तिक में थोड़ा सा वो बुरा मानने लगया वह थोड़ा सा ही अपना आपको अलग कर गए और बेपार और दोगी जगत में चले गए मगर मजबूरी है मजबूरी क्या है काफी समाज जिक दार में काम ऐसे होते हैं बिना सकार के पूरे नहीं होते हैं इसलिए राज जितिक में बागेदारी करनी जरूरी है युवाँ को आगे लाना जरूरी है और हम यहीं चाहते हैं ज्यादा ज्यादा समाज का व्यक्ति राजनितिक में अपनी बागेदारी सुचित करें यह जरूरी है उसके लिए पूरी इंदाज पूरे हर्याना नहीं पूरे देश के अंदर बैस समाज के युवां के लोगों की करेंगे और ज्यादा ज्यादा रचाज्य सवाह हो चीज़ लोग सवाह हर्याना के अंदर बिदान सवाह वहां पूर्चाने का काम करेंगे पहले हमारा अठारा विदायक अठारा विदायक होते थे, दो बार मुख्य मंत्री हमारे हर्याना में बने, बत्तरा एंपी होते थे, अगर हमारा मजबूत, हमारे आदमी मजबूती से बिदान समा में जाएंगे, हमारा बहुमत होगा, लोग समा में होगा, तो हम अपनी बात को उठास कहेंगे, देश के वेपारियों को रहा दुलास कहेंगे, आम जन्तों को सुबदा दुलास कहेंगे, यहाना में दुलास कहेंगे, इसलिए संगस कर नहीं हम तो जन्ता की लड़ाई करते हैं जन्ता के हित में हम खड़े होते हैं जन्ता को आगी जादा जाला है आप बताओ पिच्छा 90% 95% उसको तो नोकरी नहीं मिलती सकारी कंदर या कोई मड़िशन नहीं मिलता 45-47% उसकारी नोकरी मिल जाती है और वहाँ कोई मड़िशन मिल जाता है जो बच्छा राद दिन पढ़ाई करता है जो मतलब राद दिन टेंशन लेकर आगे बढ़ता है जब उसको नोकरी का समय आए उसको नोकरी ना मिले उसके दिल पर क्या बित्तेगी उसके प्रिवार के समाज सबको साथ लेकर चलता है जो समाज के जितना भी है अच्छे बच्चे हैं पड़े लिके बच्चे हैं योगता के हिसार पर उनको नोकरी दी जाए जो ज्यादा जिसके निंबर है जो ज्यादा समझदा की बच्चा तो डक्तर बंजे और पिचान में परसंट डाला बने को नी तो पिंतारीश परहला बच्चा तो वह इस हुआ लगा हुआ जितना पढ़ाई कर रखी है फ्रस्ट पॉरा साला ही परक्ता बाई साथ यह मनला क्या पीड़ा है जब मैं जाता हूं पूरदेश के अंदर जब ल करने तेम स्रुदार की जूर्टी लोचना नहीं सब हम एक है हम को सकास के खिलाब है हम सकार कि साथ कड़े हम्-दोफ नचींड नडने ले मैं सका मंग रकिये मोझ मोटना निस सख्या काम करें ऑपूर क। उस्क्षय बल्ल मुदिए सवागत होगा गा अच्छा काम लेना मेरे पैसे देने थी यह जब हम पैसे लगा रहे हैं आपने दम पर हम काम करने त्यार है तो सब करने तक अपने बात करिये नोगोरियों मेरा शिस्टम में चत्ति बरा देगा किसी के नाम नहीं लिए मैंने मेरे बेटे बेटें के वागस मेरे बच्चे के रहते हैं मैं सभी समाज के लिए सारे समाज हमारा है समासमाज वे समाज़श भादि जाता रहा यह सोचने की जूरत है समझने की जूरत है कर चीज़ जैसे होती है खुल के नहीं बोली जा सकती मगर आप यह बताओ आपका एक बहाई है उसे 90 नंबर प्रसेंट नंबर ले पिचान में ले लिए जब और नोक्री लेने के लिए जाव है मेरा बच्छा है 50 पर उसको तो मिल सब्सक्राइब लिए, गड़न की पर विफेंगी ही, हुआ जा लाता है, तो यह पूझे होुज झाता है कि इसको खत्म कैसे किया जाएगा, सब क सब्सक्राइब तो एक माले प्यूलिय रखा जाता है मैं यह कह रहा हूं सब को जो बच्चे है आप सब बच्चों मनोबल बढ़ाओं सबी को अपने उस जो नहीं राइट एंग को दो आज बड़ी बड़ी कंपनिया जो सब बच्चा बड़ा लिक होते नहीं वो पड़ते पड़ते नेट प मैं ब्रेन ब्रेन तो मेरे भी है इसका कंपूटर ब्रेन है अंकल जी कंपूटर तो बाद में काम करता है इस बच्चे काम पहले करता है आप यह बदाएए उस बच्चे को अच्छी नोगरी ना मिले उस उच्छे को जो कंपूटर जिसका दिमाग है उसको वह स्था ना मिल सब्सक्राइं कुल की बूंगर को आगे लाना चाहिए सकार को खास तोर पर बेपारी वाह दोख्पत्रों के तरह बसेश द्यांंस बेरोजगारी खतम करना चाहते हैं तो और तीसरी बार बैस समाज जो आज कल हमारा राजनिती के अंदर जो थो थोला सा फिछरता जा रहा है जा हमें राइट कम मिल रहा है उसकी तरफ सभी राजनिती के पार्जियों को उसको अच्छे इससे दारी देनी चाहिए लोग समाँ अच्छी बात करेगा बिधान समाँ अच्छी बात करेगा दंता की इत्की बात करेगा चार उपे घर से लगाके पल्ले से लगाके विकास भी करवाएगा इसमें कोई दोर है नहीं यह जड़ा हो गया एक मांगे को रखी भी आपके सामने मारा जगरसन जनती जो बड़े महानपूर्श त्याकी मुर्टी मारा जगरसन जी है उनकी जनती पर राष्टी अपकास होना ची छुट्टी होने ची यह जरूरी है यह बहुत जरूरी मांग है यह सकार के इंदर सकार को तुरुंत प्र लागू करना चाहिए या पंद्रा अक्तूबर को गौसना करनी चाहिए यह मेरी परदानमंत्री जी से माँ अगरा है।